निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना है। तो ये देखिए इससे कम अंक है तो इसको सही करना होगा ना आपको। चलिए हम लोग इसको सही से पहले इसका चार्ट बना लेते हैं। यहाँ पे हम लोग लेंगे इसका वर्ग अंतराल, ठीक, ये आपका वर्ग अंतराल हो जाएगा। और यहाँ पे हम लोग लेते हैं उसकी बारंबारताएं और फिर यहाँ ये संचयी बारंबारताएं, ठीक। चलिए इसको पहले चार्ट को ड्रॉ करते हैं, फिर आगे क्वेश्चन को देखा जाएगा। यहाँ हम लोग लेते हैं वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल सही करके लेंगे यहाँ पे, और फिर उसके बाद क्या है आपकी बारंबारताएं होंगी, बारंबारता यानी ये जो छात्रों की संख्या होगी उसके बारे में बात करेंगे, और फिर यहाँ संचयी बारंबारता को कहेंगे, संचयी बारंबारता। चलिए ठीक है, चलिए तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ दस दस का अंतर दिख रहा है ना, तो फिर यहाँ कह रहा है दस से कम, तो दस से कम जब यहाँ कह रहा है तो कितना लेंगे आप, जीरो से दस ना, यहाँ दस दस का अंतर है इसलिए दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, साठ से सत्तर और सत्तर से अस्सी, यही ना होगा, अस्सी से कम तक है तो अस्सी से कम यानी सत्तर से अस्सी। चलिए अब इनकी बारंबारता है देखिए, तो जीरो से दस यानी दस से कम की बारंबारता पाँच है। अब देखिए यहाँ कह रहा है बीस से कम, तो बीस से कम तो दस से छोटा भी तो हो सकता है ना, यानी कि आपको पिछले एक्सरसाइज में बताए थे कि जब इस तरह का देगा बीस से कम कहा तो दस से कम वाला जितना संख्या है उसको घटा देंगे, यानी ग्यारह में से पांच को घटा के यहाँ लिखेंगे, यानी कि दस से बीस के ही ना बीच में लिखना है। यहाँ तो बीस से कम का मतलब होगा कि दस तक भी होगा और दस से छोटा भी होगा, जीरो तक हो जाएगा, यानी बीस से कम कहने का मतलब है जीरो से बीस तक जितनी भी संख्या है सबको ये जोड़ के लिखा है, ठीक है। तो यानी कि इस जीरो से दस के बीच में जो है उसको इसमें से घटाएंगे, यानी इसमें से इसको घटा देंगे, तो घटा के लिखिएगा आएगा छः, ठीक। अब तीस से कम में मतलब ये जीरो से लेकर तीस तक की संख्या है, तो जीरो से बीस तक की संख्या घटानी होगी, यानी इसमें से इसको घटा देंगे, लगातार दो दो में क्रमागत घटाते जाएंगे तो आ जाएगा आपका ग्यारह, ठीक है। यहाँ पे आ गया ग्यारह। अब चलिए सैंतीस में से ये बाईस घटा देते हैं, तो सैंतीस में से बाईस घटाइएगा तो आ जाएगा आपका कितना, पंद्रह, ठीक। फिर छप्पन में से आ, क्या है सैंतीस घटा दीजिए तो आ जाएगा यहाँ पे कितना आ जाएगा उन्नीस। फिर उसके बाद अगला घटाइए दो गो में लगातार, हाँ अड़सठ में से छप्पन है, ठीक है, तो आ जाएगा आपका अड़सठ में से छप्पन जाएगा तो आ जाएगा आपका बारह। फिर आपको पचहत्तर में से अड़सठ जाएगा तो आ जाएगा आपका सात, और फिर आपका अस्सी में से पचहत्तर घटाएंगे तो आ जाएगा पाँच। अब इसकी संचयी बराबर तो, तो वही जोड़ जोड़ के लिखना होगा ना, पाँच छः पाँच ग्यारह, ग्यारह ग्यारह बाईस, यही वाला मान आएगा, देख लीजिए, उसी को नोट कर दीजिए यहाँ पे सैंतीस छप्पन अड़सठ, पचहत्तर और अस्सी, ठीक है? यानी कि एन का टोटल मान जो यहाँ आ रहा है, एन का मान एन बराबर आ रहा है अस्सी, ठीक है? इसको जोड़िएगा तो यही ना आएगा, अस्सी ही ना आएगा। चलिए अब सबसे पहले आपको एन बाई टू करना होगा, यानी अस्सी बटा दो कट क्या जाएगा आपके पास कितना? चालीस। तो चालीस से ठीक बड़ी संचयी बारंबारता जो होगी वही वर्ग संचयी वर्ग क्या कहता है? माध्यक वर्ग। तो यहाँ देखिए ये वाला है, चालीस से जस्ट बड़ा है ना यहाँ छप्पन, यहाँ तो इससे छोटा है सैंतीस, उससे जस्ट बड़ा है छप्पन संचयी बारंबारता। तो ये वाला जो वर्ग होगा माध्यक वर्ग कहलाएगा। तो यहाँ से आपको ये चला पता चल गया कि माध्यक वर्ग जो है, माध्यक वर्ग वो क्या हो जाएगा आपका? तो माध्यक वर्ग हो जाएगा आपका चालीस से पचास। एल का मान क्या होगा? तो एल का मान हो जाएगा चालीस, है ना? एफ का मान क्या होगा? तो एफ का मान होगा उन्नीस, है ना? सी एफ का मान क्या होगा? तो होगा सैंतीस। और एच का मान क्या होगा? तो एच तो दस है वर्ग माप। चलिए अब निकालना है आपको माध्यक। तो माध्यक बराबर फॉर्मूला तो जानते ही हैं, माध्यक बराबर होता है L plus N by two minus C F बटा में एफ और गुना में एच, ठीक। चलिए तो एल का मान है आपके पास चालीस plus N by two, N by two तो एन का मान है आपके पास अस्सी, दो से भाग हुआ एन बाई टू का मान आया है ना चालीस, तो इसी को सीधे रख दें चालीस माइनस सी एफ का मान, तो सी एफ आपका है इसके ऊपर वाला है ना, यही ना है सैंतीस, ठीक है। आपके बुक में सी से नोट के हम सी एफ ले लिए हैं। एफ का मान है यहाँ उन्नीस और एच कितना है, तो एच आपका है दस, ठीक। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। चालीस प्लस यहाँ घटाना होगा ना, तो घटाइएगा तो आपका आ जाएगा थ्री, चालीस में से सैंतीस घटाइएगा आएगा तीन बट्टा उन्नीस गुना दस। चलिए अब चलिए ये चालीस, ये हो गया दस या तीस, तीस बट्टा उन्नीस, तो तीस में उन्नीस से भाग करिएगा तो आएगा आपका वन पॉइंट फाइव सेवन और बहुत सारे डिजिट भी आएंगे, तो सबको हटा कर सेवन को क्या कर देंगे यहाँ एट कर देंगे। अब इसको इसको जोड़ दीजिए तो हो जाएगा forty one point five eight, समझ गए, यही इसका माध्यक हो जाएगा, ठीक। Question number.